तो भाई जिस ऋषि सुनक की भक्त तारीफें करते नहीं थक रहे, सुबह शाम उसकी आरती उतारते नहीं थक रहे, उसी ऋषि सुनक ने भक्तों का पूरी तरीके से डंका बजा करके रख दिया। जी हाँ, न्यूज ये निकल कर इस टाइम पर आई है कि ऋषि सुनक ने सुएला ब्रेवरमैन को अपने कैबिनेट में वापस लाने का काम कर दिया। कौन है सुएला ब्रेवरमैन, आपको पूरी तरीके से बताऊंगा और क्यों इनको हटाया गया था और इनको वापस लाना एक बहुत बड़ी बात क्यों है, भक्तों के पिछवाड़े में एक छुरा क्यों है, ये भी आपको समझाने का काम करूंगा। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं, सुएला ब्रेवरमैन जो है इन्होंने थोड़े दिन पहले इंटरव्यू दिया था, ये यूके की होम सेक्रेटरी हैं और इंटरव्यू में इन्होंने खुले तौर पे अपोज करने का काम किया था इंडियन इमिग्रेंट्स को जो कि यूके जाने का काम करते हैं। ये कहा था कि यूके को अपने बॉर्डर्स पूरी तरीके से इंडियंस के लिए नहीं खोलने चाहिए। साथ में इन्होंने ये भी कहा था कि इंडियन लोग जो यूके जाते हैं वीजा के ऊपर वो सबसे ज्यादा ओवरस्टे करने का काम करते हैं, इलीगल तरीके से यूके में रहने का काम करते हैं। बहुत सारी बातें खुल करके कही गई थी और वीजा पॉलिसी के ऊपर बड़े-बड़े सवाल भी यहां पर उठाने का काम किया गया था सुएला ब्रेवरमैन की तरफ से। मैंने इस चीज को अपने वीडियो में एक डाला भी था। उसके बाद क्या हुआ, लिज ट्रस ने सुएला ब्रेवरमैन को अपने कैबिनेट से हटाने का काम कर दिया, लेकिन उसी सुएला ब्रेवरमैन को ऋषि सुनक वापस अपने कैबिनेट में ला चुके हैं। मैं आपको अपनी स्क्रीन पर न्यूज के माध्यम से भी दिखाना चाहता हूं। द टेलीग्राफ की न्यूज है, Rishi Sunak faces heat over Suella Braverman deal. Suella Braverman को वापस क्यों लाया गया? क्योंकि सुएला ब्रेवरमैन के साथ ऋषि सुनक की एक डील हुई थी कि आप मुझे सपोर्ट करने का काम करो पीएम के इलेक्शंस में, और अगर आपने मुझे सपोर्ट दिया और मैं पीएम बन गया तो मैं आपको वापस कैबिनेट में लाने का काम करूंगा। और यहां पर से क्लियरली समझ में आता है कि जो भक्त यहां पर ऋषि सुनक की तारीफें कर रहे हैं, उनकी आरतियां उतारने का काम कर रहे हैं, वही ऋषि सुनक जो है उन्हीं भक्तों का पत्ता काटने का काम कर रहे हैं यूके में बैठ करके। वैसे तो ऋषि सुनक अपने आप को बहुत संस्कारी दिखा रहे थे, उनके संस्कारों की असलियत क्या है यह भी मैंने आपको बताने का काम किया, लेकिन यार ये तो सबसे बड़ा वाला डंका यहां पर बजा करके रख दिया ऋषि सुनक ने। और जो भक्त ये सोच रहे होंगे इस टाइम पर कि वो यूके जाएंगे, उनकी तो यहां पर पूरी तरीके से लंका ऑलरेडी लग चुकी है। अब मैं पूछना चाहूंगा भक्तों से जो जाना चाहते थे या फिर जाने का प्लान कर रहे थे, आखिरकार अब वो ऋषि सुनक के ऊपर क्या बोलेंगे। मैं आपको एक और चीज दिखाना चाहता हूं, इंडियन मीडिया इसको किस तरीके से रिपोर्ट करने का काम कर रही है। इंडियन मीडिया ये कह रही है कि सुएला ब्रेवरमैन को वापस तो ला चुके हैं, लेकिन वीजा डील के ऊपर क्या ऋषि सुनक और सुएला ब्रेवरमैन का टकराव देखने को मिलेगा? मैं आपको साफ बता देता हूं कि कोई टकराव देखने को नहीं मिलेगा। उसका रीजन पता है क्या है? क्योंकि ऋषि सुनक जानबूझ करके, सोच समझ करके सुएला ब्रेवरमैन को वापस लेकर आए। उनको पता है कि सुएला ब्रेवरमैन इंडियन इमिग्रेंट्स के ऊपर क्या सोचती हैं, इंडिया के साथ वीजा डील के ऊपर क्या सोचती हैं, और उसके बाद वो सुएला ब्रेवरमैन को वापस कैबिनेट में लेकर आए, which clearly shows कि ऋषि सुनक भी इस पूरे के पूरे स्टैंड के साथ खड़े हुए हैं, सुएला ब्रेवरमैन के इस पूरे स्टेटमेंट के साथ खड़े हुए हैं। और दोस्तों, सुएला ब्रेवरमैन का वापस कैबिनेट में आना सिर्फ भक्तों के लिए ही नहीं बल्कि पूरे इंडिया के लोगों के लिए एक बहुत बड़ा चिंता का विषय है। वो लोग जो बाहर यूके में जाकर पढ़ाई करना चाहते थे या फिर बिजनेस करना चाहते थे, उनका फ्यूचर काफी ज्यादा शेडी हो चुका है, all thanks to Rishi Sunak. डंके का कारवां सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं होता। आपको एक और खबर दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर, ऋषि सुनक ने आखिरकार क्या बोला है यूक्रेन और रशिया क्राइसिस के ऊपर, इनकी जो लड़ाई चल रही है वहां पर अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए द हिंदू के माध्यम से। New UK PM Rishi Sunak promises steadfast support for Ukraine. और स्टेडफास्ट का मतलब होता है लॉयल या फिर फेथफुल सपोर्ट की यहां पर बात कर रहे हैं ऋषि सुनक। अब जब दूसरी तरफ हम लोग बात करते हैं भक्तों के बारे में, तो यूक्रेन और रशिया की वॉर जब से शुरू हुई है तब से भक्त किस तरीके से रशिया का साथ देने का काम कर रहे हैं, पुतिन को सही ठहराने का काम कर रहे हैं और यूक्रेन को जमकर के गालियां देने का काम कर रहे हैं। इनफैक्ट कुछ अंधभक्त तो ये भी दलील पेश करते हैं कि क्योंकि लिबरल लोग जो हैं वो यूक्रेन का समर्थन करने का काम कर रहे हैं, इसीलिए हम यूक्रेन को अपोज करने का काम करेंगे। दोस्तों एक्चुअली प्रॉब्लम सारी यहीं पर निकल करके आ जाती है। भक्त जिसको भी सपोर्ट करते हैं उसका ठीक तरीके से बैकग्राउंड चेक ही नहीं करते कभी भी। हिंदू ओरिजिन का बंदा यूके का पीएम बन गया, उसको सपोर्ट करने लग गए सिर्फ इसलिए क्योंकि वो नारायण मूर्ति का दामाद है। नारायण मूर्ति नरेंद्र मोदी के बहुत बड़े अंधभक्त हैं। अभी डिटेल में नहीं जाते और ये नहीं देखने का काम करते कि ये बंदा और चीजों के ऊपर क्या राय रखता है, उन चीजों के ऊपर खासतौर से जिनको नरेंद्र मोदी सपोर्ट या फिर अपोज करने का काम करते हैं। जहां पर कुछ अंधभक्त ये बात बोल रहे हैं कि हिंदू ओरिजिन का बंदा यूके का पीएम बन गया है, हमारे देश के लिए कितने प्राउड वाली बात है। आपको बता देना चाहता हूं ये इनका सिर्फ और सिर्फ दोगलापन है, उसके अलावा और कुछ भी नहीं। बस इन्होंने एक फोटो क्या देख ली कि ऋषि सुनक गाय की पूजा कर रहा है, चल दिए उसको सपोर्ट करने। ये लोग किस तरीके से अपने ही देश के लोगों की टांग खींचने का काम करते हैं, ये भी एक बार आपको बता देना चाहता हूं। आपकी स्क्रीन के ऊपर एक खबर रख के, आज Twitter को एलॉन मस्क ने टेक ओवर करने का काम कर लिया और टेक ओवर करते ही सबसे पहले डिसीजन ये लिया गया कि पराग अग्रवाल को नौकरी से निकाल दिया गया। उसके अलावा एलॉन मस्क ने विजया गड्डे को भी हटाने का काम करा है Twitter से और बाकायदा इन लोगों को एस्कॉर्ट किया गया। जैसे ही एलॉन मस्क ने टेक ओवर किया, लिटरली इनको धक्के मार के Twitter के ऑफिस से बाहर निकालने का काम किया गया। इसको लेकर के भक्त जो है इस टाइम पर खुशियां मनाने का काम करें और ये कह रहे हैं कि वाह भाई कितनी अच्छी बात हुई है यहां पर। पराग अग्रवाल जिसने जुबैर जैसे लोगों को सपोर्ट किया या फिर राना अयूब जैसे लोगों को सपोर्ट किया, रवीश कुमार जैसे लोगों को सपोर्ट किया, कितनी अच्छी चीज हुई है कि उसको Twitter से धक्के मारकर निकाल दिया एलॉन मस्क ने और thank you बोलने का काम कर रहे हैं एलॉन मस्क को। अब जरा आप मुझे बताइए कि कल तक जो भक्त ऋषि सुनक की तारीफें कर रहे थे और ये कह रहे थे कि देखो भाई एक हिंदू ओरिजिन का बंदा यूके का पीएम बन गया, कितनी गर्व की बात है, क्या उनको इस बात पे सैड नहीं होना चाहिए था कि पराग अग्रवाल को Twitter से धक्के मारकर बाहर निकाला गया है? लेकिन इस चीज को एंजॉय किया जा रहा है, इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है, which clearly shows कि इनको हमारे देश के लोगों से या फिर हिंदू ओरिजिन के बंदे से कोई फर्क नहीं पड़ता।
इनको बस फर्क पड़ता है चड्डीगिरी से। इसी के साथ जाने से पहले एक और इंटरनेशनल डंका वाली खबर आपकी स्क्रीन पर रखना चाहता हूं। इंडिया में जो कनाडा के हाई कमिश्नर बैठे हैं उनका कल एक स्टेटमेंट निकल कर आया और अभी तक इसके ऊपर इंडियन गवर्नमेंट की कोई भी प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। क्या है स्टेटमेंट, जरा देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर।
Questions related to in your country that how uh, your government is dealing with the outfits called Khalistan and which is known as anti-India.
Mm-hmm. Well, in Canada, we love people of all faiths.
So any action against the Khalistani outfits?
All faiths are welcome in Canada.
Any comments on referendum they called?
All, all faiths are welcome in Canada.
Thank you so much.
पूरे के पूरे स्टेटमेंट के ऊपर इंडियन गवर्नमेंट का एक भी रिएक्शन अभी तक निकल कर नहीं आया। सोचिए जरा, हमारे देश में बैठे हुए कनाडा के हाई कमिश्नर खालिस्तान के ऊपर इतना बड़ा स्टेटमेंट दे रहे हैं, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट कुछ नहीं बोल रही है। और दूसरी तरफ यह दिखाया जाता है कि नरेंद्र मोदी का इंटरनेशनल डंका बज रहा है। इन्हीं सब चीजों के साथ इस वीडियो को यहीं खत्म करना चाहता हूं, लेकिन जाने से पहले आपकी राय क्या है इन सारी खबरों के ऊपर यह पूछना चाहता हूं, क्योंकि यार आपकी राय मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही लगभग 60% के आसपास लोग ऐसे हैं जो रोज वीडियोस देखते हैं लेकिन Subscribe करके नहीं जाते। उनसे फिर से एक बार अपील करूंगा कि प्लीज इस चैनल को Subscribe करिए, जिससे कि हमारे को और ज्यादा इंकरेजमेंट मिले नरेंद्र मोदी का डंका बजाने के लिए। अभी के लिए दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।